गाइस बहुत सारे लोग मुझे Instagram पे डीएम करते हैं कि राकेश भाई हम कौन सा फॉरेक्स ब्रोकर यूज़ करें, कौन सा जो ब्रोकर है वो ट्रस्टेड है, क्या डिपॉजिट एंड विड्रॉल करने के मेथड्स हैं, क्या ये लीगल है कि नहीं, टैक्सेशन कैसे करना है, कौन से इंडियन ब्रोकर है जहाँ पे हम ट्रेड कर सकते हैं फॉरेक्स को लेके। तो आज की इस वीडियो में सारी चीज़ें मैं कवर करने वाला हूँ। तो अगर गाइस अगर आप चैनल पे पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे मैं forex and crypto related content बनाता हूँ एंड कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट कर देना एंड मुझे Instagram पे डीएम कर देना। तो गाइस फटाफट मैं आपको अपने आईपैड पे ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कि कौन कौन सा जो ब्रोकर है वो मैं यूज़ करता हूँ एंड क्या सारा इस वीडियो में रहने वाला, ठीक है गाइस। और गाइस जो भी ब्रोकर मैं यूज़ करता हूँ उसका जो लिंक है वो नीचे मिल जाएगा। अगर आप मेरे लिंक से अपना अकाउंट बनाते हैं तो आपको जो फीस कटती है, कमीशन कटते हैं, उसमें कुछ डिस्काउंट मिलेगा, या कोई भी जो रनिंग ऑफर है मैं आपको पहले बता दूंगा अगर आप मेरे लिंक के थ्रू जाओगे तो, कि मेरे पास पहले मेल आ जाता है, ठीक है। तो गाइस हम बात करते हैं कि इंडिया में टॉप ब्रोकर कौन से। तो गाइस सबसे जो नंबर वन पे है वो Exness है, ठीक है, उसके बाद XM है और तीसरे नंबर पे ऑक्टाएफएक्स है। और गाइस ये दोनों के बीच में आपस में एक तरीके से चलता है कि कभी ऊपर ये जाते हैं कभी ऊपर ये जाते हैं सर्विसेज के मामले में। आप देखेंगे कि तीनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे XM में आपको क्या है कि डेडिकेटेड एक अकाउंट मैनेजर मिलता है। अकाउंट मैनेजर का मतलब कि आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो डायरेक्टली आप उन बंदे से व्हाट्सएप पे बात कर सकते हो, कॉल पे बात कर सकते हो। कोई प्रॉब्लम आई विड्रॉल डिपॉजिट को लेके आप डायरेक्टली इन पे बात कर सकते हो, ठीक है। ओक्टाएफएक्स में क्या गाइस, ओक्टाएफएक्स में भी आपकी जो सर्विसेज है थोड़ी सी डिले है बट सर्विसेज का रिप्लाई मिल जाता है। और गाइस जो Exness है यहाँ पे जो आपको चीज़ें मिलेंगी ना बहुत स्मूथ मिलेंगी, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं, चीज़ें बहुत अच्छे से काम करती है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, ठीक है। तो गाइस हम बात करते हैं कि क्या इंडिया में फॉरेक्स ट्रेडिंग करना लीगल है कि नहीं। तो गाइस इंडिया में फॉरेक्स ट्रेडिंग करना लीगल है अगर आप फेमा एक्ट को वॉयलेट नहीं करते तो। तो गाइस अगर ये फेमा एक्ट की हम बात करें तो ये गाइस है क्या? तो गाइस ये फेमा एक्ट है जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, मतलब फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि आप जो है डायरेक्टली ब्रोकर के लिंक नहीं होना चाहिए। मान के चलो कि अगर आप जैसे ये ब्रोकर है, ठीक है, ये ब्रोकर है और आपका इनके बैंक अकाउंट से, इनके बैंक अकाउंट से, जैसे हर कंपनी का एक अपना बैंक अकाउंट होता है, इनके बैंक अकाउंट से आपका पर्सनल बैंक अकाउंट पे, पर्सनल बैंक अकाउंट पे कोई लिंक नहीं होना चाहिए। अगर आप वो चीज़ करते हो तो आप वो पनिशेबल ऑफेंस है, ठीक है, पनिशेबल है, या जो भी आपको दंड भरना पड़ेगा और जो भी आ, जो भी अमाउंट रहेगा यू हैव टू पे, और जो भी चीज़ रहता है वो एक अलग कैटेगरी, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्टली आप इनके जो बैंक अकाउंट्स है उनसे लिंक नहीं होगे। फॉर एग्जांपल कि अगर आपने डिपॉजिट किया तो डायरेक्टली आप इनके XM या Exness के अकाउंट में जहाँ पे लिखा हो, नेम में आ रहा हो कि Exness private limited, technology private, something like this, या XM में कर रहे हो तो सेम उनका लिखा हुआ है, तो उसमें नहीं करोगे आप। अगर आप वो करते हो तो आप फेमा एक्ट की जो गाइडलाइंस है उनको वायलेट करते हो। फेमा एक्ट ये कहता है कि कोई भी बंदा इंडियन रेजिडेंट किसी फॉरेन ब्रोकर के डायरेक्ट अकाउंट में लिंक नहीं रख सकता, डायरेक्ट पेमेंट नहीं कर सकता। इसका मतलब आप क्लियर समझ गए कि आपको डायरेक्टली पेमेंट नहीं करनी, बट हम हम लोग क्या करते हैं, हम guys peer to peer network का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि मैं एक बंदा हूँ, ठीक है, मैं एक बंदा हूँ, ए बंदा और कोई दूसरा बंदा बी बंदा, अगर मेरे को डिपॉजिट करना है, इस बंदे को विड्रॉल करना, तो हम क्या करेंगे, आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। ये कंपनियां करती हैं, हम जैसे जस्ट मैं बता रहा हूँ ये ऐसा होता है। वो कंपनी क्या करेगी, आपको एक बैंक डिटेल दे देगी। जैसे अगर आपको मान के चलते हैं Exness पे विड्रॉल लगाना है या डिपॉजिट करना है, तो कंपनी क्या आपको एक बैंक डिटेल देगी, नाम के साथ, नाम, अकाउंट नंबर, IFSC के साथ आपको डिटेल दे देगी। आपको जस्ट इन पे डिपॉजिट करा देना है। आप जैसे डिपॉजिट कराओगे वो अमाउंट आपका जो भी ब्रोकर आप चूज करोगे उस पर रिफ्लेक्ट करेगा। तो ये बहुत वन ऑफ द पॉपुलर जो मेथड्स है, पॉपुलर मेथड है वो जो इंडिया में चल रहा है वो ये है, ठीक है, ये ऑफलाइन बैंक ट्रांसफर या ऑनलाइन। उसके बाद गाइस आता है क्रिप्टो का। तो क्रिप्टो में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायरेक्टली ट्रांसफर कर सकते हो, डायरेक्टली विड्रॉल कर सकते हो, कोई पंगा नहीं है। तो आप गाइस समझ गए, लीगल है ये ट्रेड करना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जस्ट हमें जो ये वाला एक्ट है इसको वॉयलेट नहीं करना। और इसको वॉयलेशन में क्या है कि डायरेक्टली हम ब्रोकर के अकाउंट से अपने पर्सनल अकाउंट में कोई लिंक ना बिठाए, ठीक है, समझ गया। अब मैं फटाफट से आपको ले चलता हूँ कि विच ब्रोकर आई यूज। तो गाइज मैं पर्सनली इन दोनों को ही यूज़ करता हूँ, इसी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब इनको यूज़ करने का क्या मतलब, क्यों मैं यूज़ करता हूँ, सारी चीज़ें मैं आपको इनके वेबसाइट पर ले जाके दिखाता हूँ। तो गाइज हम सबसे पहले बात करेंगे Exness के ऊपर कि Exness के ऊपर कैसे आपको अकाउंट बनाना है। अगर आप Exness की वेबसाइट पर जाएंगे तो यहाँ लिखा हुआ है online trading with better than market condition, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टेंट जो विड्रॉल है वो आपको मिलेगा। ये लोग वीज़ा, मास्टर कार्ड, स्क्रिल, नेटलर, ये सारी चीज़ें अलाउ करते हैं, ठीक है। करेंसीज में आप ट्रेड कर सकते हो, स्टॉक्स में ट्रेड कर सकते हो, कमोडिटीज़ में ट्रेड कर सकते हो। कमोडिटी मतलब gold, silver, something like this. Stocks मतलब आप टेस्ला के शेयर्स बाय कर सकते हो, एप्पल के शेयर्स बाय कर सकते हो, मेटा के शेयर्स बाय कर सकते हो। करेंसीज का मतलब कि आप यूरो, यूएसडी, जो भी करेंसीज आप ट्रेड करना चाहते हो वो आप कर सकते हो। अब गाइज इनके पास बहुत सारे अकाउंट है जिसमें कि आपको किसी में स्प्रेड्स बहुत कम मिलेंगे, कमीशन फिर देना पड़ेगा, किसी में जीरो कमीशन है बट स्प्रेड मिलेगा। तो इस तरीके से सारी चीज़ें। अब हम बात करते हैं गाइज इनका जो डिपॉजिट एंड विड्रॉल मेथड की। अगर आपको सीधा गाइज अकाउंट बनाना है तो आप सिंपली यहाँ से डेमो अकाउंट भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे डेमो एक वेबसाइट पर ले जाएगा, वहाँ पे आप अपना अकाउंट सेटअप कर सकते हैं, साइन अप करके। सिंपली आपको क्या करना है, अपना कंट्री का रेजिडेंस डालना है। जैसे मैं यहाँ इंडिया का हूँ तो मैं सीधा यहाँ पे मैं यहाँ पे इंडिया डाल दूंगा, अपना ईमेल आईडी, पासवर्ड, और मैं सीधा फिर इनके डैशबोर्ड पे लॉगिन कर जाऊँगा, ठीक है। तो this is how you can create account. अगर आप पहले ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो आप यहाँ पे सिंपली साइन इन कर सकते हैं, ठीक है। साइन इन करेंगे अपना ईमेल आईडी डाल के, तो आप जो भी आपका डेस्कटॉप है वो दिख जाएगा। अगर आप बोलो कि मेरे को एक कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो चाहिए, मैं बना दूंगा Exness के ऊपर, from account opening to doing first deposit and taking first withdrawal, मैं सारा चीज़ बता दूंगा आपको। अभी मैं जस्ट ऊपर ऊपर का बता रहा हूँ आपको कि मेथड्स क्या है। तो अब हम बात करते हैं Exness के ऊपर डिपॉजिट एंड विड्रॉल के कौन कौन से मेथड है और विच आई यूज। जैसे देखो ये एस्ट्रो पे ये मैं यूज़ नहीं करता, मैं यूज़ करता हूँ गाइज सबसे ज़्यादा ये ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर और ये वाला। इसमें आपको फर्स्ट वाले में क्या है कि मिनिमम डिपॉजिट जो अमाउंट होना चाहिए वो चालीस डॉलर होना चाहिए और दूसरा में पंद्रह डॉलर, यानी इससे नीचे अगर आप डिपॉजिट करोगे तो डिपॉजिट नहीं होगा। और अगर इसकी बात करें स्पीड का तो it will take hardly sixty second account में रिफ्लेक्ट होने में, एंड उस ऊपर वाले में ती, तीन घंटे लगता है। और अगर आप विड्रॉल की बात करो तो सेम वही विद इन ट्वेंटी फोर आवर में इस वाले दोनों कैटेगरी से आप कर सकते हो। गाइज यहाँ पे आप यूपीआई क्यूआर, यहाँ पे आपको क्यूआर कोड मिलता है, इनमें भी मिनिमम मिनिमम अमाउंट आप देख सकते हैं, साठ मिनट लगता है। अगर आप किसी अदर मेथड से करोगे, ऑल दो यहाँ पे मुझे क्रिप्टो का ऑप्शन नहीं दिख रहा, बट क्रिप्टो का ऑप्शन है, क्योंकि मैं मोस्टली पहले अपना विड्रॉल और क्रिप्टो में लेता था। एंड गाइज एक और चीज़, जिस भी मेथड से आप डिपॉजिट करेंगे उसी मेथड से आपको विड्रॉल भी लगाना होता है। ऐसा नहीं कि आप इंडियन बैंक अकाउंट से आप डिपॉजिट कर रहे हो लेकिन you are taking withdrawals from crypto, तो एक दो बार तो अलाउ कर देंगे बट बार बार अलाउ नहीं करेंगे। तो ये तो गाइज Exness का था कि आप Exness में किस तरीके से अकाउंट बनाते हो सारी चीज़। अब हम गाइज बात करेंगे XM का, क्योंकि XM में एक और फीचर है। अगर अभी आप यहाँ पे डिपॉजिट करके अकाउंट बनाते हो तो यहाँ पे अभी हंड्रेड डॉलर के ऊपर आपको टोटल हंड्रेड परसेंट का बोनस मिलेगा, यानी आपके अकाउंट में दो सौ डॉलर हो जाएंगे ट्रेड करने के लिए, यानी हंड्रेड डॉलर आपको फ्री में मिल रहा है ट्रेड करने से। वो ऑफर तभी वैलिड होगा जब आप मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाओगे, यहाँ पे डिपॉजिट करोगे, you will get hundred percent commission on hundred dollars. तो अभी ये ऑफर कुछ टाइम के लिए आप वो देख सकते हो, ठीक है। सिंपली आप देख सकते हो यहाँ पे trade from ten multiple awarded trading platform. यहाँ पे आप सिंपली ओपन एन अकाउंट पे जाओगे तो आपको यहाँ पे अकाउंट मिल जाएगा। यहाँ पे आप डेमो अकाउंट भी बना सकते हो, रियल अकाउंट भी बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो trade forex, crypto, C F Ds, stocks, metals, more and सब चीज़ यहाँ पे। और गाइज इन दोनों वेबसाइट का आपको प्रॉपर डेडिकेटेड एप्पल स्टोर पे, प्ले स्टोर पे दोनों ऐप भी मिल जाएंगे। बहुत सारे ऐसे ब्रोकर होते हैं सिर्फ उनका जो वेबसाइट होता है, बट ये कुछ जो टॉप रेटेड ब्रोकर है इनका क्या आपके पास एप्लीकेशन भी मिलता है, ठीक है। तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि XM में डिपॉजिट एंड विड्रॉल मेथड क्या है। तो सिंपली गाइज मैंने इनके उसमें जाके चेक किया तो आप देख सकते हैं विड्रॉल एंड इसमें what is the minimum amount I can deposit और विड्रॉल। तो यहाँ पे सिंपली खुल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं क्या है। द मिनिमम अमाउंट डिपॉजिट जो है वो पाँच डॉलर है, ठीक है। The minimum deposit amount should be of shares of इतना इतना इतना, ठीक है। आप देख सकते हैं कैसे आप विड्रॉल ले सकते हैं। गाइज इन दोनों के पास ऑलमोस्ट सेम मेथड्स है, सेम मेथड्स है डिपॉजिट के भी एंड विड्रॉल के भी। बस डिफरेंस कहाँ आता है सर्विसेज में। सर्विसेज लाइक कि जैसे इनके पास डेडिकेटेड जो है अपना अकाउंट मैनेजर है, है ना, रिलेशनशिप मैनेजर, और अभी हंड्रेड परसेंट जो बोनस दे रहे हैं वो अभी थोड़ा सा बेनिफिट है। इनके पास क्या चीज़ें बहुत स्मूथ है, ठीक है, इनके फ्लक्चुएशंस बहुत कम होते हैं। इसमें गाइज मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा सा स्लो रहता है कस्टमर सपोर्ट के साथ, बट इनका क्या है कि इंटरनल मैनिपुलेशन ज़्यादा करते हैं, इंटरनल मैनिपुलेशन, मैनिपुलेशन, ठीक है, मतलब कि आपको स्टॉप आउट कर देंगे, बट वो कभी कभी होता है, वंस इन वाइल, ऐसा नहीं होता डेली डेली होता है, कभी साल में दो तीन बार हो गया तो। और यहाँ पे गाइज आपको जब न्यूज़ आती है तो स्लिपेज भी कम देखने को मिलता है, लेस स्लिपेज, ठीक है। यहाँ आपको बहुत ज़्यादा हाई स्लिपेज मिलता है। हाई स्लिपेज का मतलब कि मान के चलो आपने ट्रेड लगाया यहाँ, वो ट्रेड आपका यहाँ एग्जीक्यूट हो रहा है या यहाँ एग्जीक्यूट हो रहा है, आपने स्टॉप लॉस लगाया यहाँ बट ट्रेड कटा आपका यहाँ, तो थोड़ा सा उसके वजह से भी एक्स्ट्रा लॉस हो जाता है, ठीक है गाइस। तो ये कुछ सिंपल सा एक कंपैरिजन था XM में, Exness पे और जो भी हमारा ओक्टा एफएक्स है। ऑल दो ओक्टा एफएक्स को मैं उतना प्रमोट नहीं करता इंडिया में, बट मैं इनको थोड़ा सा, मैं पर्सनली जो ट्रेड करता हूँ गाइज उस पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो गाइज नीचे आपको प्रॉपर लिंक मिल जाएगा, अगर आप वहाँ से जाते हैं तो will get some extra discount on your commissions and everything. और कोई क्वेरी, जो कोई भी क्वेरी रजिस्ट्रेशन के टाइम, तो आप मुझे सीधा इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा बायो का लिंक मिल जाएगा, बायो में जाओगे सीधा मुझे इंस्टाग्राम पे आप डीएम कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम आता है। वैसे आपको इंस्टाग्राम का यहाँ पे हैंडल मिल जाएगा। जब तक के लिए अच्छे से डिपॉजिट करना, अच्छे से विड्रॉल करना, अच्छे से ट्रेड करना है और बोलते रहना साथ में भारत माता की जय।